आज शुक्रवार को कांग्रेस ने रायबरेली और अमेठी से सस्पेंस से पर्दा उठा दिया। जहां रायबरेली से राहुल गांधी चुनाव लड़ रहे हैं तो अमेठी से किशोरी लाल शर्मा पार्टी के उम्मीदवार हैं। और दिलचस्प बात यह है कि तीन मई को जब नामांकन की आखिरी तारीख थी तो उसी दिन अंतिम पलों में कांग्रेस की तरफ से ये बड़ा ऐलान किया गया है। अमेठी की तरह रायबरेली भी हमेशा से कांग्रेस का गढ़ रहा है। गुरुवार यानी दो मई को ही भारतीय जनता पार्टी की तरफ से रायबरेली के लिए प्रत्याशी का ऐलान किया गया। यहां से पार्टी ने दिनेश प्रताप सिंह को टिकट दिया। अब ये तो वक्त ही बताएगा कि कौन किस पर भारी पड़ेगा, लेकिन आंकड़े कांग्रेस की तरफ इशारा कर रहे हैं। जिस दिनेश प्रताप सिंह को BJP ने अपना कैंडिडेट घोषित किया है, वो साल 2018 में कांग्रेस छोड़कर पार्टी में आए हैं। वो uttar pradesh के राज्य मंत्री और BJP नेता हैं। 2019 में उनका मुकाबला रायबरेली में सोनिया गांधी से था। दिनेश प्रताप सिंह को उस चुनाव में हार का मुंह देखना पड़ा था। वो पिछले लोकसभा चुनाव में रायबरेली में दूसरे नंबर पर आए थे। दिनेश प्रताप सिंह जो कि पहली बार साल 2010 में और दूसरी बार 2016 में कांग्रेस से विधान परिषद के सदस्य बने थे, फिर उन्होंने पार्टी को अलविदा कह दिया और BJP का दामन थाम लिया। साल 2022 में दिनेश प्रताप सिंह BJP के टिकट पर रिकॉर्ड वोटों से जीतकर तीसरी बार एमएलसी बने थे। BJP की ओर से रायबरेली से उम्मीदवार बनाए जाने के बाद दिनेश प्रताप सिंह ने कहा कि मैं देश को आश्वस्त करता हूं कि रायबरेली से नकली गांधी परिवार की विदाई तय है। ये तय है कि BJP का कमल खिलेगा और कांग्रेस हारेगी। दिनेश प्रताप सिंह इस बार जीत के लिए किस कदर आश्वस्त हैं, इस बात का अंदाजा उनके एक बयान से ही लगाया जा सकता है। उन्होंने गुरुवार को कहा कि मैंने चार बार की सांसद सोनिया गांधी के खिलाफ भी चुनाव लड़ा, इसलिए प्रियंका राहुल गांधी मेरे लिए महत्वपूर्ण नहीं है। जो भी गांधी रायबरेली आएंगे वो हारेंगे। वैसे रायबरेली हमेशा से कांग्रेस का गढ़ रहा है। कांग्रेस की पूर्व अध्यक्ष सोनिया गांधी ने साल 2004 में रायबरेली से चुनाव लड़ा था, तो वहीं राहुल के लिए पहला मौका होगा जब वो रायबरेली से चुनाव लड़ेंगे। साल उन्नीस सौ बावन में पहली बार रायबरेली लोकसभा सीट अस्तित्व में आई थी। आंकड़ों के हिसाब से अगर देखें तो कांग्रेस अभी तक यहां पर सबसे सफल पार्टी रही है। लोकसभा चुनावों में जहां कांग्रेस को सत्रह बार जीत हासिल हुई और उसका विनिंग परसेंटेज 85 परसेंट रहा, तो वहीं BJP को सिर्फ दो बार ही जीत मिली है और BJP की जीत का प्रतिशत सिर्फ 10 परसेंट रहा, जबकि एक बार जनता पार्टी के उम्मीदवार को जीत मिली। सन उन्नीस सौ सत्तावन में यहां पर फिरोज गांधी को एक लाख बासठ हजार पांच सौ पचानवे वोटों से जीत मिली थी। उन्नीस सौ इकहत्तर में इंदिरा गांधी ने यहां पर चुनाव लड़ा और उन्हें एक लाख तिरासी हजार तीन सौ नौ वोट मिले। उन्नीस सौ सतहत्तर में जो चुनाव हुए तो उसके नतीजों पर इमरजेंसी का असर नजर आया। वोटर्स ने जनता पार्टी के उम्मीदवार राजनारायण को विजय करवाया। हालांकि उन्नीस सौ अस्सी में हुए उपचुनावों में कांग्रेस के अरुण नेहरू की जीत के साथ सीट फिर से कांग्रेस के पास आ गई। वहीं उन्नीस सौ छियानवे और अट्ठानवे के चुनावों में यहां पर BJP उम्मीदवार अशोक सिंह को जीत मिली थी, लेकिन उन्नीस सौ निन्यानवे से ये सीट कांग्रेस के ही पास है। तो आंकड़े तो यही कहते हैं कि शायद राहुल को इस सीट पर कांग्रेस पार्टी के लिए बने मजबूत जनाधार का फायदा मिल जाए।
दिनेश प्रताप सिंह का रिकॉर्ड यहां पर सेकंड आने का रहा है। ऐसे में इस बार चुनाव में इस सीट पर रोमांचक मुकाबला देखने को मिल सकता है।